Hello friends, welcome my YouTube channel hashtag short education पे।
इस वीडियो में classification यानी कि वर्गीकरण के बारे में बात करेंगे, जिसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे vargikaran kya hai, वर्गीकरण की डेफिनेशन, वर्गीकरण के फादर या जनक किसे कहा जाता है, समस्त जीवधारियों को कितने वर्गों में बांटा गया है, पांच जगत वर्गीकरण क्या है, इसकी खोज किसने की। तो चलिए फ्रेंड्स, वर्गीकरण यानी कि classification के बारे में समझते हैं। तो फ्रेंड्स, संसार में मिलने वाले जीवों की संख्या बहुत अधिक है, जिससे समान रूप से उनकी पहचान या याद रख पाना संभव नहीं है। इसलिए उनकी पहचान और अध्ययन की सुविधा के लिए जीवों की आकृति, आकार, संरचना, लक्षणों की समानता असमानता के आधार पर अलग-अलग समूह में बांटा गया है, जिसे वर्गीकरण कहते हैं। इसको डेफिनेशन में समझते हैं। जीवों की आकृति, आकार, संरचना, माप तथा लक्षणों के समानता असमानता के आधार पर समूह में बांटना वर्गीकरण यानी कि classification कहलाता है। वर्गीकरण की वर्तमान प्रणाली के जन्मदाता स्वीडन के प्रसिद्ध वैज्ञानिक कैरोलस लीनियस हैं। इन्होंने अपनी पुस्तक सिस्टमेटा नेचुरी में जीवों के नाम और आधुनिक वर्गीकरण की व्याख्या की, इसलिए इन्हें कैरोलस लीनियस को वर्गीकरण विज्ञान का जनक या पिता कहा जाता है। Father of classification Carolus Linnaeus. इन्होंने जीवों के बीच संरचनात्मक एवं क्रियात्मक समानताओं के आधार पर उनका वर्गीकरण किया। वैज्ञानिक कैरोलस लीनियस ने अपनी पुस्तक सिस्टमेटा नेचुरी में सभी जीवों को दो जगतों में वर्गीकृत किया। पहला jantu Jagat या एनिमल किंगडम, दूसरा padap Jagat या plant Kingdom. पहला देखते हैं jantu Jagat या एनिमल किंगडम। इसके अंतर्गत बहुकोशिकीय जीव तथा एक कोशिकीय जीव protozoa को रखा, जो भोजन ग्रहण करते हैं और गमन के लिए इनमें अंग पाए जाते हैं। दूसरा padap Jagat या plant Kingdom. इसके अंतर्गत बचे अन्य सभी जीवों को रखा गया है, जैसे हरे पौधे, मांस, बहुकोशिकीय समुद्री घास पात, मशरूम, लाइकेन, kavak, बैक्टीरिया तथा रंगविहीन एक कोशिकीय जीव आदि।
चलिए अब पांच जगत वर्गीकरण यानी कि five kingdom classification के बारे में समझते हैं। पांच जगत वर्गीकरण का आधार कोशिका संरचना, शारीरिक संरचना, जीवन की दशा और जाति वृत्ति संबंधों पर निर्भर करती है। इन लक्षणों के आधार पर वैज्ञानिक आरएच Whiteker ने एक वर्गीकरण प्रस्तुत किया जो कि इस प्रकार है। इस प्रकार पांच जगत वर्गीकरण की खोज वैज्ञानिक आरएच Whiteker ने की। पांच जगत वर्गीकरण में पहला जगत मोनेरा, दूसरा जगत प्रोटिस्टा, तीसरा कवक या Fungi, चौथा पादप या प्लांटी, पांचवा एनिमेलिया या जंतु। चलिए फ्रेंड्स, इन जगतों के कुछ समान लक्षण यानी कि जनरल कैरेक्टर देखते हैं। पहला जगत मोनेरा। इन जीवधारियों में एक कोशिकीय प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं पाई जाती हैं। इनमें आरंभिक केंद्रक होता है जो कि धीरे धीरे खत्म हो जाता है। इस जगत के प्रमुख जीव हैं साइनोबैक्टीरिया, जीवाणु आदि। दूसरा जगत प्रोटिस्टा। इन जीवधारियों में एक कोशिकीय यूकैरियोटिक कोशिकाएं पाई जाती हैं। इनमें पूर्ण विकसित केंद्रक पाया जाता है, जैसे अमीबा, यूग्लीना, पैरामीशियम आदि। तीसरा कवक या Fungi. इस जगत के सदस्य बहुकोशिकीय और परपोषी होते हैं जो अन्य जीवों के शरीर का विघटन करते हैं। यह यूकैरियोटिक होते हैं। इनमें प्रकाश संश्लेषण नहीं होता है, जैसे राइजोपस, पेनिसिलियम आदि। चौथा जगत प्लांटी या padap Jagat. यह बहुकोशिकीय पादप होते हैं। यह प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं तथा स्वपोषी होते हैं। इनमें यूकैरियोटिक कोशिकाएं पाई जाती हैं, जैसे शैवाल, मांस, बीज वाले पौधे आदि। पांचवा जगत एनिमेलिया या jantu Jagat. इस जगत के जीवों को मेटाजोआ भी कहते हैं। यह भोजन का अंतर्ग्रहण करते हैं, इसलिए इन्हें बहुकोशिकीय उपभोक्ता भी कहते हैं।
इनमें चलन के लिए निश्चित अंग पाए जाते हैं। इनमें प्रकाश संश्लेषण नहीं होता है। यह यूकैरियोटिक एवं परपोषी होते हैं। इस जगत में गोल एवं चपटे कृमि, मकड़ी, बिच्छू, मछली, मेंढक, पक्षी एवं स्तनधारी जी वर्ग के जीव जैसे मनुष्य आदि आते हैं।